अब देख रहे हैं बहुत क्रेजी साच में बात करने वारा और ठंग्स ओफ इंदोस्तान के बारे में ठंग्स ओफ इंदोस्तान की चाइना की रिलीज को लेकर कई सारी चलचाय हो दी सोचल मेडिया पर इवन की सारी वेबसाइट्स ने अपनी अपनी राय भी दे दी है कुछ वेबसाइट ने तो यहां तक कह दिया कि यह चाइना में रिलीज होने के लिए तयार है इसे कार्ट छाट कर करीबन करीबन एक 141 मेंट की कर दिया गया है यानि कि दो घंटा 21 में की कर दिया गया है नॉमली यह फिल्म दो घंटा 24 से प्रतर सब्सक्राइट के आस पास की यानि कि कम से कम 20-22 में काट दिया गया इस फिल्म को क्योंकि चायर में उतनी बड़ी फिल्म रिलीज नहीं होती डाई गंटे से कमी की फिल्म आइधिक जा जातर तौपर रिलीज होती कुछ I don't know about जादा बट I think film को 20 किसमेट काटा गया ये खब्रे आ रही है और ये फिल्म जनुवरी में रिलीज होगी ठीक है ये खब्रे विद कुशिचन मार्क तो ओफिशिलल कंफरमेशन नहीं है ठीक है वैसे मेरा सवाल ये नहीं है कि क्या ओफिशिल कंफरमेशन हो गया नहीं भाई ये आमि गड़ा कैसे होगी कई लोग बुले आमिल खान जाएंगे अफकोर जाएंगे आमिल खान लेकिन यहाँ पर सवाल ये है कि कितना गमाएगी लाइफटाइम में कितना कमा पाएगी ठागज ओफ इंदूस्तांग चायना में ये एक बड़ा सवाल जरूर है चीतनी पागल ओडियंस आइमीन पागल मतलब क्रेजी जिसे हम कहते है अमिर खान के लिए इंडिया में थी आपने देखा क्या हुआ अब ही तग अपना थेटरिकल के हिसाब से मुनाफन ही निकाल पाई है तो क्या चायना में ये फिल्म कमा पाएगी अच्छी खासी कलेक्शन कितना कलेक्शन कर पाएगी ये मेरा सवाल है चायना में थक्स ओफ इंदूस्तांग आफ्टर ओडियंस सर पर बैठाएगी आमिर के सुपश्चाओ के बाद धबाके तार कलेक्शन कर पाएगी कितना कमा पाएगी जुरू बताएगा चुरी फेल कितना ही बागाए